नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज इस वीडियो में दोस्तों हम आपको दिखाएंगे कि आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में अगर bitlocker recovery का ऑप्शन आ रहा है स्क्रीन में, तो यहाँ पे चलिए आपको दिखाए थे इस लैपटॉप को ऑन करके। देखिए लैपटॉप ऑन होने के तुरंत ही आपके पास जो है bitlocker recovery का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो देखिए यहाँ पे enter the recovery key for this drive, तो आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना पड़ेगा। आपके पास पासवर्ड रहेगा, आप अगर भूल चुके हो तो आपके पास bitlocker recovery का जो फाइल है वो वाला फाइल रहेगा, तो उस फाइल के मदद से आप इसको रिकवरी कर, भी कर सकते हो। लेकिन मान लीजिए आपके पास वो वाला फाइल भी नहीं है, तो आपको कैसे यहाँ पे रिकवरी करना है, तो कोई भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे देखिए एस्केप करने से प्रिपेयरिंग रिकवरी बोल के आ, आता है और उसके बाद सेम टू सेम आपको रिकवरी की डालने को यहाँ पे बोला जाता है। तो आपके पास अगर नहीं है तो कैसे आपको करना है, मतलब कैसे आपका जो हार्ड ड्राइव है या एसएसडी है उसको आपको बचाना है। तो मैंने दो तीन दिन पहले एक शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आप लोगों को इनवाइट किया था कि आपको भी अगर जानना है कि bitlocker recovery का ऑप्शन कैसे बाईपास करके आप नए तरीके से विंडोज को डाल सकते हो, तो चलिए इस वीडियो में आपको पूरा दिखाए थे। तो एंड तक दिखिएगा दोस्तों, तभी आपको पता चलेगा कि कैसे आपको ये वाला काम करना है। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना, साइड में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देना। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको दोस्तों पहले क्या करना है, आपका जो लैपटॉप है या डेस्कटॉप है उसके अंदर जो भी आपका एसएसडी या हार्ड ड्राइव लगा हुआ है उसको आपको निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने पहले से ही कवर खोल के रखा हुआ है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो यहाँ पे देखिए कोई भी एसएसडी मतलब एम टू वाला एसएसडी लगा हुआ है, जो हार्ड डिस्क वाला एसएसडी है वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो एम टू वाला एसएसडी जो है इसमें bitlocker का ऑप्शन लगा हुआ है, मतलब पासवर्ड लगा हुआ है। तो इस सिचुएशन में दोस्तों आप अगर इसको फॉर्मेट करने जाओगे तो आपको फॉर्मेट करने नहीं देगा, और आप अगर डिस्क पार्ट में घुस के वहां से आप, आप अगर क्लीन करना चाहो वो भी आप कर नहीं सकते। तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो आपको दूसरा एक पीसी रेडी करना पड़ेगा। तो मेरे पास देखिए फिलहाल एक पीसी यहाँ पे रेडी है, देखिए यहाँ पे फिलहाल एक पीसी रेडी है जिसका खुद का एक एसएसडी लगा हुआ है। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे विंडोज भी चल रहा है, विंडोज भी चल रहा है। मैं यहाँ पे आपको ऑन करके भी दिखा देता हूँ, देखिए ऑन करके दिखा देता हूँ। ये अलग पीसी है दोस्तों, तो आपके पास एक अलग पीसी होना चाहिए जिसके मदद से आप आपका जो bitlocker वाला एसएसडी है उसको आप मतलब रिकवरी कर सकते हो।
हालांकि आपका जो डेटा वगैरह है वो आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आपका जो हार्ड ड्राइव या एसएसडी है उस वो भी वो आपको मिल जाएगा और आप विंडोज इंस्टॉल करके आराम से यूज कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे एक सेपरेट मशीन है, तो इसको चलिए पहले ऑफ कर देते हैं। और आपको क्या करना है, आपको बिटलॉकर जिस एसएसडी में लगा हुआ है वो वाला एसएसडी यहाँ से खोल लेना है। तो यहाँ पे देखिए M2 वाला एसएसडी यहाँ पे लगा हुआ है, तो यहाँ पे खोल लेते हैं। और क्या करना है, आपका जो दूसरा पीसी है उस मदरबोर्ड में भी M2 वाला स्लॉट होना चाहिए, यहाँ पे आपको लगा देना है। तो यहाँ पे दोस्तों दूसरा जो पीसी है आपका उसमें आपको इंस्टॉल कर देना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे ये वाला जो एसएसडी है बिटलॉकर वाला यहाँ पे शो करेगा। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं, इसको ऑन करते हैं। तो आपको फास्ट बूट सिलेक्ट करना है, जो इसका जो खुद का एसएसडी है उसमें बूट करना है आपको। देखिए यहाँ पे जो बूट हो रहा है, इसका जो ये वाला बिटलॉकर वाला जो एसएसडी है ये वाला बूट हो रहा है, तो इसकी वजह से आपको यहाँ पे भी देखिए ब्लू स्क्रीन देखने को मिलेगा। तो आप अगर सेकेंड मशीन में पीसी में आप अगर लगाओगे, इंस्टॉल करोगे, तो भी आपको same to same BitLocker recovery का ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप अगर देखिए यहाँ पे कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। Here is a now find your key, try your Microsoft account. मतलब माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट आपको अगर पता है तो उसके मदद से आप कर सकते हो। आपका अगर विंडोज जेन्युइन है, आपका विंडोज जेन्युइन होना चाहिए, तभी जाके आप माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट की मदद से आप इसका जो रिकवरी की आपके पास अगर नहीं है, आपके पास अगर पासवर्ड नहीं है, तो आप वो वाला काम कर सकते हो और रिकवरी भी आप कर सकते हो। लेकिन ज्यादातर दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, विंडोज जेन्युइन हम यूज करते नहीं है, इसके वजह से प्रॉब्लम हो जाता है। और देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे देखिए फिर से ऑफ हो गया, ज्यादा देर नहीं चलेगा, तो फिर से ऑन करते चलिए।
बूट हो रहा है। तो देखिए नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आप यहाँ पे रिकवरी की डालिए, प्रेस एंटर टू कंटिन्यू और press escape for more recovery option. तो दोस्तों मान लीजिए आप अगर एस्केप दबाते हो तो आपको क्या नजर आएगा, देखिए प्रिपेयरिंग bitlocker recovery बोल के यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए देखते हैं क्या ऑप्शन यहाँ पे हम लोगों को मिलता है। तो देखिए सेम टू सेम हम लोगों को रिकवरी की का की जो है वो यहाँ पे डालना पड़ता है। और यहाँ पे देखिए कुछ भी ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे कंटिन्यू बोल रहा है। ड्राइव लेवल जो आपका लैपटॉप का जो लैपटॉप में है उसका यहाँ पे दिखा रहा है विंडोज जो था। और यहाँ पे दोस्तों आप कंटिन्यू करने जाओगे तो कंटिन्यू भी नहीं होगा, देखिए कंटिन्यू हो, हो, होगा नहीं। और यहाँ पे एक ऑप्शन है स्किप दिस ड्राइव, तो स्किप करने से देखिए यहाँ पे आपका सेम टू सेम ऑप्शन आ रहा है जो विंडोज में आता है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन काम नहीं करेगा, सिंपली आपको टर्न ऑफ योर पीसी पे ऊपर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो सेकंड पीसी का जो एसएसडी या हार्ड ड्राइव जो भी है उसमें आपको बूट करना है। तो चलिए इसको ऑन करते हैं और यहाँ पे बूट ऑप्शन दिखाएगा हम लोगों को, एफ ट्वेल्व में बूट हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे स्कूडा 256 यहाँ पे लगा हुआ है, स्कूडा देखिए स्कूडा यहाँ पे लगा हुआ है। तो स्कूडा को हम सिलेक्ट करेंगे, इसमें विंडोज ऑलरेडी इंस्टॉल है। तो आपको सेकेंड पीसी का जो विंडोज है उसमें आपको लॉगिन करना है। अभी देखिए दोस्तों हम आपको दिखा रहे थे कि कैसे आपका जो हार्ड ड्राइव है या एसएसडी है बिटलॉकर वाला उसको आपको बचाना है। तो ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखिए चलिए दिस पीसी के आप अगर क्लिक करोगे तो देखिए ये वाला दो सी और डी आपको दिख रहा है, ये स्कूडा का है, मतलब ये सेकेंड पीसी का है। और यहाँ पे देखिए लॉक वाला जो फोल्डर दिख रहा है, लॉक वाला फोल्डर वो एम टू वाला जो एसएसडी है उसका दिखा रहा है। मतलब यहाँ पे भी देखिए बिटलॉकर वाला ऑप्शन दिखा रहा है, अनलॉक ड्राइव बोल के यहाँ पे आ रहा है अनलॉक ड्राइव। तो इसके ऊपर आप अगर क्लिक करोगे तो आपको सेम टू सेम पासवर्ड यहाँ पे भी मांगेगा। मतलब इस, इतना स्ट्रांग है दोस्तों, आ, मतलब आप अगर यूज करोगे तभी जाके आपको पता चलेगा कि विंडोज का खुद का फीचर्स है, इसलिए बहुत ही स्ट्रांग इन्होंने बना दिया है। तो आपको क्या कैसे इसको रिकवरी करना है, तो आपको जाना है दिस पीसी के ऊपर राइट क्लिक करना है और मैनेज के ऊपर क्लिक करना है।
और यहाँ पे देखिए डिस्क मैनेजमेंट पे है, डिस्क मैनेजमेंट में आ, आ जाना है और आपको मतलब पहले चेक कर लेना है कौन सा आपका M2 वाला है और कौन सा आपका जो इसमें जो स्कूडा का लगा हुआ है वो वाला है। तो यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके एक्सप्लोर कर, करने जाऊंगा तो ये वाला खुल रहा है। तो जाहिर सी बात है ये वाला 256 वाला है और जो M2 वाला SSD है वो देखिए 476 वाला जीबी जो दिखा रहा है वो वाला है। तो देखिए यहाँ पे बिटलॉकर लगा हुआ है। तो इसको हम, हम लोग क्या करना है, राइट क्लिक करना है और डिलीट वॉल्यूम करना है। तो येस के ऊपर क्लिक कीजिए, येस कीजिए। तो देखिए अनलोकेटेड हो चुका है। और दूसरा एक ड्राइव है उसको भी हम क्या करते हैं, same to same delete volume कर लेते हैं। चलिए, और देखिए यहाँ पे जितना सारा यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे आप एक काम कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज में जाके देखिए जो वॉल्यूम दिखा रहा है, देखिए डिस्क वन का यहाँ पे आपको पूरा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप बहुत ही आसानी से मतलब यहाँ पे सिंपल वॉल्यूम एक क्रिएट कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे एक ड्राइव हम लोगों ने बना लिया और दूसरा एक ड्राइव भी हम यहाँ पे बना लेंगे पहले। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अभी आप अगर जाओगे तो लॉक वाला ऑप्शन यहाँ पे चला गया है। देखिए ई ड्राइव भी यहाँ पे एक्सेस हो रहा है। हालांकि आपका जो बैकअप वगैरह फाइल वगैरह है वो आपको नहीं मिलेगा। आपके पास अगर रिकवरी की नहीं है और रिकवरी फाइल भी नहीं है तो आपको नहीं मिलेगा। लेकिन आपका जो SSD है वो पूरी तरीके से रिकवरी हो चुका है। अभी आप मतलब इसको लगा के यहाँ पे बिटलॉकर का कोई भी ऑप्शन अवेलेबल अभी नहीं है। आप अगर रिस्टार्ट करके देखोगे तो आपको पता चलेगा। देखिए यहाँ पे पहले तो रिस्टार्ट हो जाने के बाद बिटलॉकर का ऑप्शन आ रहा था, तो अभी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो ऑटोमेटिक रिपेयर बोल रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो बिटलॉकर का जो ऑप्शन आ रहा था पहले वो यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं है। तो विंडोज मैंने हटा दिया है, मतलब डिलीट कर दिया है। तो यहाँ पे बड़े आसानी से यहाँ पे खुल रहा है। तो हम एक बार क्या करेंगे, एक बार विंडोज में लॉगिन करके इसका जो SSD है उसमें विंडोज में लॉगिन करके एक बार देख लेंगे। तो बूट हम लोगों को सिलेक्ट करना है F12 दबा के।
तो देखिए स्कूडा को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और देखिए यहाँ पे विंडोज आपका खुल जाएगा, इस पीसी का जो एसएसडी है वो यहाँ पे खुल जाएगा। तो दोस्तों आपका जो बिटलॉकर वाला ऑप्शन यहाँ पे आ रहा था पहले, वो यहाँ पे आपको अवेलेबल देखने को नहीं मिलेगा। अभी बिटलॉकर यहाँ पे हटा गया है, मतलब चला गया है, मैंने टोटल डिलीट करके मतलब इसको हटा दिया है। तो अभी जाके आप क्या कीजिएगा, इसको इस एम टू वाला एस एस डी को खोल के इस लैपटॉप में लगा के आराम से आप फॉर्मेट वगैरह कर सकते हो। तो ऐसे ही आप कीजिएगा, कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में डालिए क्या प्रॉब्लम हो रहा है, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों का हेल्प करने का, और हो सके तो उसके ऊपर एक वीडियो बना देंगे। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।